Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम मोदी सरकार की 2014 की सभी योजनाएं कवर करेंगे और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं जो आने वाले लेखपाल के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये जो बाकी एग्जाम्स हैं, supply inspector, R O ARO VDO, उसमें भी ये जीएस के सेक्शन में योजनाएं पूछी जाती हैं। लेखपाल या फिर RO ARO VDO की test series ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं या फिर जो नंबर दिया है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेस्ट के साथ ही आपको जितने भी हैंड रिटन नोट्स हैं, आप जो लेखपाल की प्लेलिस्ट में देखते हैं वो सभी वीडियोस, करंट अफेयर के जितने भी नोट्स हैं वो सब आपको शॉर्ट में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। जिस तरह से आप वीडियो देखते हैं उसी तरह से सभी पीडीएफ नोट्स आपको दे दिए जाएंगे। टेस्ट के साथ ही जो क्विजेज होते हैं वो सब आपको एक साथ ही मिल जाएंगे। अब सबसे पहली बात, मोदी जी का पदग्रहण कब हुआ था? जब पहला कार्यकाल था, अभी दूसरा चल रहा है, पहला 2014 से शुरू हुआ था और पदग्रहण हुआ था 26 मई 2014 को। उसके बाद जितनी योजनाएं सब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहली योजना पदग्रहण के बाद कौन सी थी? डिजिटल इंडिया कार्यक्रम। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम। इसी तरह की एक डिजिटल भारत भी योजना है जो कि जुलाई 2015 में आई थी, लेकिन यह है डिजिटल इंडिया कार्यक्रम, ये आया था 21 अगस्त 2014 को। इसका उद्देश्य क्या था, सभी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस कर ली जाएंगी। उद्देश्य वगैरह सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये सभी आपको ऑप्शन में मिल सकते हैं। मंत्रालय का नाम जहाँ इंपॉर्टेंट होगा वहाँ डिस्कस कर लेंगे, किस तरह की योजना है ये भी डिस्कस कर लेंगे। तो डिजिटल इंडिया कार्यक्रम किस लिए आया था? डिजिटल बुनियादी आवश्यकता को पूरा करने के लिए, डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए, इंटरनेट तक सबकी पहुंच सुनिश्चित हो सके उसके लिए ये कार्यक्रम आया था, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम। डेट क्या है? 21 अगस्त 2014, 21 अगस्त 2014। और ये कौन से मंत्रालय की योजना थी? Digital India, electronics and information technology ministry की योजना थी। आगे चलेंगे, अगली जो योजना है प्रधानमंत्री जनधन योजना। इसकी डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 28 अगस्त 2014। अभी जो हमने देखा था वो थी 21 अगस्त, ये है 28 अगस्त, 7 दिन बाद। और ये किस मंत्रालय की योजना है? प्रधानमंत्री जनधन योजना वित्त मंत्रालय की योजना है। ये डेट तो है 28 अगस्त 2014 जब ये शुरू हुई, लेकिन इसकी जब पहली बार घोषणा की गई थी तो 15 अगस्त 2014 को की गई थी लाल किले से, जब मोदी जी का भाषण चल रहा था उसी टाइम ये घोषणा कर दी गई थी। फिर इसकी शुरुआत हुई थी 28 अगस्त को। और ये इसका उद्देश्य क्या है जनधन योजना का, ये क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है। तो वित्तीय समायो-, समायोजन इसका उद्देश्य रखा गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की पहुंच बैंकों तक हो सके। पहले ही दिन जब ये योजना शुरू हुई थी तो 1.5 करोड़ खाते पहले ही दिन खुल गए थे, तो ये एक रिकॉर्ड बना था, 1.5 करोड़ खाते, अ, खाते खुले थे जनधन योजना के अंतर्गत पहले दिन। एक नारा दिया गया था जनधन योजना का, मेरा खाता भाग्य विधाता। तो नारे का नाम भी पूछा जा सकता है, मेरा खाता भाग्य विधाता। न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए जो जनधन खाता धारक की, तो न्यूनतम अब आयु को कम कर दिया गया है, 10 वर्ष कर दिया गया है, पहले 18 वर्ष थी। जीरो अकाउंट बैलेंस से ये खाता खुलता है। जो 10 साल का बच्चा होगा उसको भी एटीएम प्रोवाइड हो सकता है, उसको भी सभी चीज़ें मिल सकती हैं, लेकिन जब तक वो 18 साल तक का नहीं हो जाता तब तक जो उसका अकाउंट है उसके पेरेंट्स ही मैनेज करेंगे। 18 साल के बाद उसको फिर से एक बार आईडी कार्ड लगाना पड़ेगा, उसके बाद पूरी तरह से उसके पास ट्रांसफ़र हो जाएगा खाता। तो ये 10 साल पर ही खोला जा सकता है जनधन खाता। आगे बात करेंगे ये कब आई थी जनधन योजना, 28 अगस्त 2014। फिर आती है दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, इसकी डेट क्या है, 25 सितंबर 2014।
दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना कब आई? 25 सितंबर 2014। उद्देश्य इसका क्या था? तो कौशल विकास के माध्यम से आजीविका के अवसरों को, अवसरों में वृद्धि करना और गरीबी को कम करना, मतलब लोगों को रोजगार देना। किस, किस माध्यम से? तो पहले कौशल विकास करो, स्किल डेवलपमेंट करो, उसके बाद उनको रोजगार मिल जाए, इस तरह की व्यवस्था की गई है दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना के अंतर्गत। डेट क्या है? 25 सितंबर 2014। इसके दो घटक हैं, एक शहरी क्षेत्र के लिए, शहरी भारत के लिए, दूसरा है ग्रामीण भारत के लिए। शहरी भारत के लिए जो योजना चलती है अंत्योदय योजना, उसका जो मंत्रालय है, उसका जो विभाग है वो है केंद्रीय आवास और शहरी जो गरीबी उन्मूलन वाला विभाग है, इसके अंतर्गत आएगा। शहरी जो मंत्रालय होते हैं। ग्रामीण भारत वाला जो कार्यक्रम है वो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। तो दो मंत्रालय इसमें इंक्लूड है, एक आवास और शहरी विकास, दूसरा है ग्रामीण विकास। अब ये जो योजना है दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, इसका नाम पहले ये नहीं था, प्रारंभिक नाम इसका क्या था? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना इसका पहले नाम था। ये योजना कब बनी थी? 1999 में। 2011 में इसका नाम बदल के कर दिया गया था राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। तो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन कब आया था? 2011 में। पहले इसका नाम था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। अब, अब जो लेटेस्ट नाम है इसका वो क्या हो गया है 2014 में दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, जो कि 25 सितंबर 2014 से शुरू हुई। तो थोड़ा-थोड़ा मॉडिफिकेशन होता रहता है, उसके बाद योजनाओं का नाम परिवर्तित होता रहता है सरकार के साथ। तो यही है अंत्योदय योजना कब आई थी? 25 सितंबर 2014। अब अगली जो योजना है स्वच्छ भारत मिशन, ये आई थी 2 अक्टूबर 2014 को। यहाँ पे 2 लिखा हुआ है, गांधी जयंती के दिन इसे लॉन्च किया गया था स्वच्छ भारत मिशन को 2 अक्टूबर 2014 में। किस मंत्रालय के द्वारा ये क्रियान्वित की गई थी? तो पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के द्वारा। उस टाइम पे इसका जो लक्ष्य रखा गया था वो गांधी जी की डेढ़ सौवीं जयंती यानी 2019 तक भारत को स्वच्छ बनाने का लक्ष्य रखा गया था। तो गांधी जी की डेढ़ सौवीं जयंती कब थी? 2019 में। तब तक स्वच्छ बनाना था भारत को, लेकिन ये योजना अभी भी चल रही है। इसी के अंतर्गत बहुत सारी योजनाएं आ जाएंगी, जैसे शौचालय वाली योजना, हर घर शौचालय, ये सभी चीज़ें, जितनी भी स्वच्छता से रिलेटेड योजनाएं सब स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत ही चलाई जा रही हैं। आगे चलेंगे, अगली योजना यहाँ पर सा-, सांसद आदर्श ग्राम योजना। ये योजना कब आई थी? सांसद आदर्श ग्राम योजना 11 अक्टूबर 2014 को। 11 अक्टूबर 2014 को आई थी सांसद आदर्श ग्राम योजना। और ये किस, अ, महापुरुष की जयंती थी? तो जयप्रकाश नारायण की जयंती है 11 अक्टूबर, उसी दिन इसे लॉन्च किया गया था ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है? जयप्रकाश नारायण को किस नाम से जाना जाता है ये भी जान लीजिए, लोकनायक के नाम से जाना जाता है। और ये काफ़ी चर्चा में रहे थे, इन्हीं के नाम से एक पक्षी विहार भी जो हमने डिस्कस किया था उसका क्या नाम है? जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार, जो कि बलिया में स्थित है। इस योजना का उद्देश्य क्या है सांसद आदर्श ग्राम योजना का? तो गांव का सामाजिक, आर्थिक और बुनियादी विकास करना, हर तरह से गांव का विकास करना इसका उद्देश्य रखा गया है, जिसमें सांसद किसी एक ग्राम पंचायत को गोद लेता है और उसका पूरी तरह से विकास करने की जिम्मेदारी लेता है। अब इसमें जो लोकसभा सांसद होते हैं वो अपने निर्वाचन क्षेत्र के अंदर ही किसी ग्राम पंचायत को गोद लेते हैं और उसका विकास करते हैं अपने निर्वाचन क्षेत्र के अंदर।
राज्यसभा जो सांसद होते हैं वो जिस राज्य से चुने जाते हैं उस राज्य की किसी ग्राम पंचायत को गोद लेते हैं और उसका विकास करते हैं। अब मनोनीत सांसद जो होते हैं वो देश के किसी भी जिले में जाके कहीं से भी किसी भी ग्राम पंचायत को गोद लेके उसका विकास कर सकते हैं। मनोनीत वाले कौन से होते हैं? वही जो राज्यसभा में बारह लोग मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा, तो वही लोग कहीं भी जाके देश में जो ग्राम पंचायत है उसे गोद लेके उसका विकास कर सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन बन सकता है मनोनीत सांसद वाला, क्योंकि ये थोड़ा सा अलग डिफरेंट है कि कहीं भी जाके कोई भी ग्राम पंचायत को गोद ले सकते हैं मनोनीत सांसद। अगली जो योजना है यहाँ पे फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिए, सांसद आदर्श ग्राम योजना की डेट क्या है? ग्यारह अक्टूबर 2014। नेक्स्ट है श्रमेव जयते। श्रमेव जयते जिसका नाम है दीनदयाल उपाध्याय, पूरा नाम दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयते योजना। किस मंत्रालय की योजना है? तो श्रम और रोजगार मंत्रालय की योजना है। कब लॉन्च की गई थी? 16 अक्टूबर 2014 को। 16 अक्टूबर 2014 में आई थी श्रमेव जयते योजना। इसका उद्देश्य है श्रम कानूनों में सुधार करना, पारदर्शिता लाना, श्रम को जो श्रमिक होते हैं उनको अच्छे से अच्छी सुविधा उपलब्ध कराना, ई श्रम पोर्टल मतलब हर तरह से पारदर्शिता सुनिश्चित करना जिससे श्रमिकों का अच्छे से विकास हो सके। तो ये है श्रमेव जयते योजना जो कि 16 अक्टूबर 2014 को आई थी। आगे चलेंगे, फास्टैग योजना क्या है? तो ये योजना सड़क परिवहन मंत्रालय के द्वारा फास्टैग योजना लाई गई थी। पहली बार इसे 31 अक्टूबर 2014 में लॉन्च किया गया था। 31 अक्टूबर 2014 में फास्टैग योजना आई थी। प्रारंभ में इसे जो अहमदाबाद मुंबई वाला हाईवे था वहीं पे इसे रखा गया था, वहीं तक इसे सीमित रखा गया था। इसे देश भर में अनिवार्य कब किया गया? तो 15 फरवरी 2021 को। 15 फरवरी 2021 को फास्टैग योजना को अनिवार्य कर दिया गया पूरे देश में। अगर फास्टैग के थ्रू अगर टैक्स नहीं दिया जाता तो दो गुना टैक्स लगता है। तो ये सभी चीज़ें 15 फरवरी को आई थी। वैसे योजना कब लॉन्च की गई? 31 अक्टूबर 2014 को। अगली योजना है जीवन प्रमाण पत्र योजना। ये 10 नवंबर 2014 को लॉन्च की गई थी। 10 नवंबर 2014 को आई जीवन प्रमाण पत्र योजना। इसकी डेट उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये किसके लिए लॉन्च की गई थी? तो पेंशन भोगियों के लिए आई थी जीवन प्रमाण पत्र योजना, जिसमें जो पेंशनधारी होते हैं उन्हें ऑफिस तक ना जाना पड़े, उनका सारा काम डिजिटल हो जाए, जो सर्टिफिकेट बनता है पेंशन वाला वो डिजिटली बन जाए, तो इसलिए आई थी जीवन प्रमाण पत्र योजना 10 नवंबर 2014 को। अब आती है मिशन इंद्रधनुष योजना, जो कि लॉन्च की गई थी 25 दिसंबर 2014 को। ये टीकाकरण से संबंधित योजना थी। इसे हमने डिटेल में भी कवर किया है स्वास्थ्य वाले सेक्शन में। जितनी भी योजनाएं हैं आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है लेखपाल की, उसमें दिख जाएगा। मिशन इंद्रधनुष 25 दिसंबर 2014 को आई थी। टीकाकरण से संबंधित योजना है, गर्भवती महिलाओं और बच्चों का जो टीकाकरण होता है उससे संबंधित ये योजना है। किस मंत्रालय की योजना है मिशन इंद्रधनुष? तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की योजना है। अगली एक और योजना मेक इन इंडिया काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सितंबर में ही आ गई थी, बीच में मैंने इसे नहीं डाला, सभी चीज़ें क्रम से चल रही हैं। मेक इन इंडिया सितंबर में आई थी, बीच में स्किप हो गई थी तो मैंने लास्ट में लिख दिया। 25 सितंबर 2014 में आई थी मेक इन इंडिया योजना। और ये किस लिए आई थी? तो इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए, बाहरी जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया में आए, बाहरी जो कंपनियां हैं आके भारत में निर्माण करें, जिससे भारतीयों को भी रोजगार मिले, इसलिए योजना आई थी मेक इन इंडिया योजना। किस मंत्रालय की पहल थी? वित्त मंत्रालय की। तो ये सभी योजनाएं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। test series ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं या जो नंबर दिया है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेस्ट के साथ ही जितने भी हैंड रिटन नोट्स आप देखते हैं वो सभी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे शॉर्ट में आपको।
और इसके अलावा जो भी क्विजेज वगैरह हैं वो सब आपको एक साथ ही मिल जाएंगे। Thank you so much watching Breaktime Classes.